वक्रता केंद्र, जिसे इंग्लिश में हम Center of Curvature कहते हैं, इसकी परिभाषा देखते हैं। गोलीय दर्पण किसी खोखले गोले का कटा हुआ भाग होता है, अतः गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का कटा हुआ भाग होता है उसके केंद्र को दर्पण का वक्रता केंद्र यानी Center of Curvature कहते हैं और इसे इंग्लिश के कैपिटल लेटर में सी से प्रदर्शित किया जाता है। जैसा कि हम जानते हैं, अगर ये उत्तल दर्पण है तो यह किसी कांच के खोखले गोले से कटा हुआ भाग है। मान लेते हैं कांच का कोई खोखला गोला है जिसका कटा हुआ भाग है आपका एम वन और एम टू। अब ये जो कांच का ये जो खोखला गोला है इसका जो सेंटर अगर ये है तो यही इस एम वन और एम टू का वक्रता केंद्र यानी Center of Curvature कहलाएगा और इसे हम सी से प्रदर्शित करेंगे। इसी तरह अवतल दर्पण में देखें, अवतल दर्पण भी किसी कांच के खोखले गोले का कटा हुआ भाग होता है। मान लेते हैं यहां पर हमने ये लिया एम वन और एम टू कांच का खोखले गोले का कटा हुआ भाग लिया और इसको हमने अवतल दर्पण बनाया। अब ये कांच का जो खोखला गोला संपूर्ण है उसका सेंटर अगर ये है तो यही सेंटर इस अवतल दर्पण का वक्रता केंद्र यानी Center of Curvature कहलाएगा। तो याद रखेंगे कि गोलीय दर्पण जो होते हैं वह किसी कांच के खोखले गोले का कटा हुआ भाग होता है और वह जो कटा हुआ भाग जिस खोखले गोले का होगा उसी का सेंटर यानी केंद्र दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाएगा, जिसे हम सी से प्रदर्शित करते हैं।